अध्याय दस, प्रकाश, परावर्तन एवं अपवर्तन समतल सतह से। Light, reflection and refraction from plane surface. पिछली कक्षा में आपने पढ़ा है कि प्रकाश सरल रेखा में गमन करता है। किसी प्रकाश स्रोत से दर्पण व काले कागज़ की सहायता से प्रकाश किरण प्राप्त की थी। इस प्रकाश किरण से आपने कई प्रयोग भी करके देखे थे। आपने देखा था कि जब कोई वस्तु प्रकाश के मार्ग में रुकावट पैदा करती है तो उस वस्तु की छाया उत्पन्न होती है। छाया इस बात पर निर्भर करता है कि वस्तु प्रकाश के लिए कितनी अपारदर्शक है। पूर्णतः पारदर्शक वस्तु की छाया नहीं बनती, परंतु वास्तविकता में अधिकांश वस्तुएँ पूर्णतः पारदर्शक अथवा अपारदर्शक नहीं होती हैं। वस्तु अपने ऊपर पड़ने वाले प्रकाश की कुछ मात्रा को परावर्तित करती है, कुछ मात्रा को अपवर्तित करती है व कुछ मात्रा को अवशोषित करती है। आपने प्रयोगों द्वारा यह भी देखा था कि प्रकाश हमेशा सरल रेखीय पथ पर गमन करता है। क्या यही कारण है कि हमें दूसरे कमरे में रखी वस्तु दिखाई नहीं देती है? इस अध्याय में हम समतल सतहों पर प्रकाश के परावर्तन एवं अपवर्तन की घटना का अध्ययन करेंगे। हम प्रकाश किरण को एक सरल रेखा से प्रदर्शित करते हुए छाया व परावर्तन या अपवर्तन द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब के बारे में अध्ययन करेंगे। इसमें आप सीखेंगे कि रेखा गणित का उपयोग कर हम कई उपयोगी सूत्र बना सकते हैं और उनसे प्रतिबिंब का स्थान, प्रकृति, आकृति का सटीक अनुमान लगा सकते हैं। परंतु उससे पहले हम छाया का अवलोकन एक क्रियाकलाप द्वारा करेंगे। क्रियाकलाप एक, पेंसिल के भाग की छाया की लंबाई का अवलोकन करने के लिए पेंसिल को आलू के कटे हुए टुकड़े पर लंबवत लगाएँ ताकि वह स्थिर रहे। अब पेंसिल के ऊपरी भाग से 10 सेंटीमीटर नीचे एक ऑलपिन को मोम या गोंद से लंबवत चिपकाएँ। पेंसिल की छाया का अवलोकन करें। प्रकाश स्रोत से पेंसिल व पर्दे की दूरी को बढ़ाने व घटाने से छाया की लंबाई में होने वाले परिवर्तन को देखेंगे। यदि स्रोत से पेंसिल की दूरी घटा दी जाए, अर्थात पेंसिल व पर्दे की दूरी बढ़ा दी जाए और पर्दे को स्थिर रखा जाए तो छाया का आकार बढ़ जाता है। यदि पेंसिल को स्रोत से दूर लिया जाए तो छाया छोटी हो जाती है।
यदि पर्दे व पेंसिल को स्थिर रखा जाए और स्रोत को पेंसिल के पास लाया जाए तो छाया बड़ी होती है। स्रोत को और दूर ले जाने पर छाया छोटी हो जाती है। यदि पेंसिल व स्रोत को स्थिर रखा जाए और पर्दे को पेंसिल से दूर बढ़ाया जाए तो पेंसिल की छाया का आकार बड़ा हो जाता है, जबकि पर्दे को पेंसिल के करीब लाने पर छाया छोटी हो जाती है। छाया के आकार व प्रकाश स्रोत की दूरी का अनुपात वस्तु के आकार व उसकी स्रोत से दूरी के अनुपात के बराबर होता है, अर्थात वस्तु की लंबाई बटे वस्तु व प्रकाश स्रोत की दूरी बराबर छाया की लंबाई बटे छाया व प्रकाश स्रोत की दूरी, यानी h बटे डी ओ बराबर h डैश बटे डी एस। इसलिए h डैश बराबर h गुणित डी एस बटे डी ओ। किए गए क्रियाकलाप से नीचे दी गई सारणी को भरें। पेंसिल की लंबाई h बराबर 10 सेंटीमीटर। सूत्र से छाया की लंबाई बराबर h डैश बराबर h गुणित डी एस बटे डी ओ बराबर 10 गुणित डी एस बटे डी ओ। इन मानों से आप सूत्र की पुष्टि करें। अब आप भी किसी परिस्थिति में छाया की लंबाई का अनुमान लगा सकेंगे।